हवा मेल चांदी की टकसाल शेत्र से मंदिर से जुड़ा हुआ जो विवाद शुरू हुआ ऐसा लगता है वो अब थमने का नाम नहीं ले रहा है एक व्यक्ति ने खुदकूशी करी उसके अंदर मंदिर पुजारी का भी नाम लिया और साथी साथ हवा मेल शेत्र के विधायक कैबिनेट मंद्री महेज जोशी का भी नाम लिया महेज जोशी जी ने अपनी सफाई कल पेश कर दिये कि उनका इस विवाद से कोई लेना देना नहीं है और आज हमारे समक्ष वो पक्ष आया है जिसका नाम सबसे पहले इस विवाद में गसीटा गया उनसे भी बात करते हैं जानते हैं उनका भी क्या कुछ कहना है इस पूरे मामले में पुजारी जी एक व्यक्ति खुदकुशी कर लेता है उसमें वो आपके परिवार का नाम लेता है कैमिनेट मंतरी और हवामल शेतर से विधायक महेश जोशी जी का वो नाम लेता है और इस खुदकुशी के बाद में राजनीती यहां पर शुरू हो जाती है क्या आपको लगता है पहले तो हम आपका पक्षी जानना चाहेंगे और क्या आपको लगता है कि इस विवात को जान बूज के राजनीतिक रंग दिया जा रहा है और आपको परेशान किया जा रहा है इसमें ऐसा है कि यह मंदिर तीन सो साल पुराना है इसमें हम नवी पीडी में हाते हैं इसकी सेवा कर रहे हैं इसमें ये हमारे उत्तर की दिशा में एक पचास गुणा तेईस का एक प्लोट था वो हमने किराये पे इसको दिया था Cake Eink trust में इसको किराया नहीं इसको किराया देना बन्द कर दिया तो हमने खाली कराने के लिए इसके अपने किराया अधिकरण में दावा किया वो हमारा मंधिक ट्रस्त की इसके बाद ये उसकी अक पील में घय उसकी उसकी अपील में भी मंदिर के पक्ष में निर्णित हुई इसके बाद ये लोग हाई कोट में गए इसके बाद ये सुप्रीम कोट गए सुप्रीम कोट में वहां से भी जब ये हारे तो इन्होंने एक साल का अंडर्टेकिंग के लिए वक्त मांगा और इन्होंने एफेडेविट लिखके दिया कि एक साल में बाद एक साल के अंदर अंदर मैं अपना बिना किसी हुज्जत के शांती पूरवक मैं इनको कब्जा समला दूँगा जब वो एक साल का अबदी समात हो गई उसके बाद भी इन्होंने कुछ नहीं किया नहीं हम से कॉंटेक्ट किया नहीं बोला इसके बाद हमने इजरा की कारवाई को स्टार्ट किया इजरा की कारवाई स्टार्ट हुई उसके बाद इन्होंने इजरा रोकने के लिए एक दलील दीख हमारे पास इस जगे का पट्टा है तो वह हमको इसको इजरा नहीं करा सकत कोको पात चला तो कोडय को नहीं मानबा आपेल कर दिया उसमund पर लिए घाली कर दिया हैताए उसके तहतला भी बारा तारी उनसे भी ये डंग से पेश नहीं आए और उसके बाद इनों नाजिर ने अपने रिपोर्ट पेश करी आदालत में कि इसको बिना पुलिस इंदाद के खाली नहीं करा सकते तो पुलिस इंदाद चाहिए तो वो कारवाई वहां तक पेंडिंग है अब आगे क्या होगा वो दे अन्हें शिकायत करी पुलिस थाने में भी शिकायत करी तो नगर निगम सटसतर्क्ता आयोक से एक आदमी इनको नोटिस दिया गया पिर एक आदमी बिठा दिया गया तो तुम इसको इमद बनाओ अब इसके बाद दो-तीन दिन बाद यह जो इतनी दुखत घटना हुई तो तो इससे हम भी इस्तव्द हैं अब ऐसा यह क्या हुआ क्या कारण है इसका तो हम कुछ भी नहीं कह सकते यह इनका परिवार का कारण है या क्या है इससे हम बिल्कुल अन्विग्य हैं हम इसके लिबारे में हम कुछ नहीं अब यह आप कहना चाहरे हैं कि उस आत्म हत्या प्र कीया हुआ हम राहत मिले हमको भी मिले जिस प्रकार से आपने देखा और लगातार नवतेश टीवी भी सुपूरे मामले को देख रहा है हमने जिस व्यक्ति ने आत्म हत्या करी हमने उसके भी परिवार जनों से बात करी उनके कुछ अलग आरोप है हमने राजसभा सांसर डॉक्टर के रूडलाल मीना जी से भी बात करी उन्होंने भी उस व्यक्ति के पक्ष में रहकर आरोप लगाए है पुजारी पक्ष पे और साफ तोर पर उन्होंने आला कि ये कहा है कि न्याय संगत जो भी कारवाई है वो होनी चाहिए और कल महेज योशी साहब ने भी एक प्रेसवारता कर साफ तोर पर ये जाहिर करा कि मेरा इस मा कमरामेन कुलदीब के साथ उमंगबातूर नवतेज टीवी जैपुर